हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का METAMORPHOSIS में। मैं नागेंद्र आपका स्वागत करता हूं और आज मैं खास पर्पस से आया हूं कि लास्ट में जाते जाते आपको ग्रामर की कुछ ऐसी टेक्निक्स या कुछ हीरे चुन के दे दूं जो आपके हो सकता है वहां पर आ जाएं, और अगर आप ये सीरियसली करेंगे तो ज़रूर इससे हिंट मिलेगा कि क्या करना चाहिए। तो मैं सारा कुछ थोड़ा थोड़ा इंपॉर्टेंट कवर करने की कोशिश करूंगा। तो सबसे पहले मैं चलता हूँ नाउन की ओर। नाउन से अगर कोई एरर आएगा तो आप सबसे पहले कुछ चीज़ें देख लीजिएगा, जैसे इनिंग्स होता है, इनिंग नहीं होता, ठीक है। कस्टम जो है कोई वर्ड नहीं होता, कस्टम्स होता है। ठीक वैसे ही जो है अगर आप इंडिपेंडेंटली यूज करेंगे तभी डेट ऑफ बर्थ होता है, और किसी सेंटेंस में डेट ऑफ your birth होता है, ठीक है। और कुछ चीजें हैं जो ऐसी छोटी छोटी चीजें, कजिन सिस्टर या ब्रदर नहीं होता, सिर्फ कजिन होता है। ये तो कुछ चीजें हैं जो आप देख लीजिएगा। एक खास चीज को आप देख लीजिएगा, जूरी, जिससे पक्का पांच एरर आती हैं। तो जूरी एक कलेक्टिव नाउन है जो कई जज एक बेंच में बैठते हैं और फैसला लेते हैं। तो जूरी में जो फर्स्ट एरर आती है वो है कि लोग कई बार वहां पर जूरीज देख लेते हैं। जो जूरीज कोई वर्ड नहीं होता, तो अगर जूरीज मिलेगा तो एरर होगी, क्योंकि जूरी खुद में एक कलेक्टिव नाउन है। दूसरा आता है कि जूरी दो तरीके के फैसले ले सकती है। नंबर एक तरीका यह होता है जिसमें उसका एक मत से सारे लोग एक ही फैसला लेते हैं, यूनैनिमस, और एक होता है जिसमें उन सब के फैसले अलग अलग हैं। तो पहले केस में जिसमें यूनैनिमस हो, तो अगर सेंटेंस ऐसा आएगा the jury was divided, ऐसा ही आता है, डिवाइडेड इन इट्स ओपिनियन। तो याद रखिएगा कि जब ऐसा हम कहते हैं तो मेन चीज चीज ये होती है कि इसमें गलती ये होती है कि क्यों आपको सबसे पहले देखना डिवाइडेड है या एक मत है। अगर डिवाइडेड है तो बहुत सारे वो ओपिनियन है उनके, तो आपका पहली गलती होगी यहाँ वर्ब वर्ब प्लूरल होनी चाहिए। वर्ब प्लूरल होगी तो ये हो जाएगा वर, तो जूरी वर एक सही होगा। और डिवाइडेड उसके बाद दूसरा प्रोनाउन में देखेंगे तो प्रोनाउन भी प्लूरल होना चाहिए, तो ये होगा देयर. तो ये पूरा सेंटेंस अब बन गया the jury were divided in their opinion. तो ये तीन गलतियां हो गई टोटल, एक जूरीज की, एक यहाँ वर की, एक प्लूरल की। अब तीसरा केस इसमें बनेगा, अगर सब लोग एक मत हैं, यूनैनिमस है, मान लिया वहां आया है the jury were unanimous in its decision, तो आप देखेंगे कि वर गलत है क्योंकि यूनैनिमस को देखना है, यूनैनिमस एक मत है तो वॉज होगा, सिंगुलर वर्ब होगी, और नाउन प्रोनाउन भी जो है सिंगुलर होना चाहिए, यहाँ सिंगुलर ही दिया है तो ये सही है। अगर यहाँ देयर होता तो एक गलती होती। तो इसमें जरूर देखिएगा, जूरीज में जरूर आता है, ठीक है।
और बाकी जो है नाउन में छोटे मोटे जो है जिस तरीके से नाउन यूज होते हैं, सीजर्स होता है सही, पेयर ऑफ सीजर क्या होता है, सीजर्स क्या होता है, ठीक है। और वैसे ही कुछ और एरर्स हैं जो जैसे इंग्लिश टीचर नहीं होता, टीचर ऑफ इंग्लिश होता है इंग्लिश पढ़ाने वाले के लिए। ये सब चीजें तो आपको पता है, मैं सिर्फ कुछ चीजें छांट के दे रहा हूँ आपको जो आपके काम में आ सकती हैं। तो प्रोनाउन में कुछ जो छठी छटाई बातें आपसे करता हूँ। प्रोनाउन में एक एरर बहुत आता है इट में। इट के जनरली छह यूज होते हैं, उसमें एक यूज पे क्वेश्चन बहुत आता है। वो ऐसे आएगा क्वेश्चन, वो क्वेश्चन आएगा कि I saw a child comma it was playing. तो सभी लोग ज्यादा दिमाग लगा के इट को गलत कराते हैं, कहते हैं it child के साथ नहीं आता, लेकिन ये सही है कि अगर जो है कभी चाइल्ड दिखाया गया हो और जेंडर जो है डिफाइन नहीं हो, अगर जेंडर डिफाइन नहीं किया गया हो कौन सा बच्चा है, तो इट बिल्कुल सही होता है। तो I saw a child it was playing बिल्कुल सही सेंटेंस है, इसमें एरर मत निकालिएगा, ठीक है। अब हम चलते हैं फटाफट प्रोनाउन में दो और फर्स्ट क्लास एरर में। एक प्रोनाउन में जो एरर आती है वो उसके लिए मैंने रूल नंबर बोला है टू थर्टी वन। तो रूल नंबर टू थर्टी one याद रखिएगा। टू का मतलब है सेकंड पर्सन, जो कि प्रोनाउन में पर्सन आपने पढ़े होंगे, थर्ड पर्सन इसका मतलब है, और वन का मतलब है फर्स्ट पर्सन। अब सेकंड पर्सन, थर्ड पर्सन और फर्स्ट पर्सन का क्या रोल है? अगर एक से ज्यादा प्रोनाउन आपको दिए रहते हैं तो उन एक से ज्यादा प्रोनाउन को आप जो है इस सीक्वेंस में लगाएंगे, ये नहीं कि जो आपके मन में आ रहा है वो लगा दें। मान लिया आपको दिया you, I, you and he must help that poor man, तो ये होगा हमेशा पहले सेकंड पर्सन लाएंगे यू, और फिर आप लाएंगे थर्ड पर्सन ही, और तब लाएंगे आप फर्स्ट पर्सन एंड I, बाकी सेम रहेगा। और इसी रूल का एक फिर एक एक्सेप्शन है, और वह रूल नंबर वन ट्वेंटी थ्री। अगर आपकी सेंटेंस में निगेटिविटी है या गिल्ट है या कुछ और है तो उसमें जो है रूल नंबर वन ट्वेंटी थ्री लगेगा। जैसे मैं कहूंगा you, he and I are to blame, मान लिया ये गिल्ट वाला है कि हमें हम जो है तीनों को जो है ब्लेम हो, हम हम पे आरोप आना चाहिए। तो बेसिकली ये नेगेटिव सेंटेंसेस में फर्स्ट पर्सन पहले लाएंगे आई, सेकंड पर्सन you बाद में, एंड he, और फिर सेम आ जाएगा are to be blame. तो ये जरूर कर लीजिएगा, प्रोनाउन में ये आता है। फिर मैं लेके चलता हूं आपको कुछ एडजेक्टिव की एरर में। ये ध्यान रखिएगा कि एडजेक्टिव की जो जो भी एरर आएगी वो एरर कंपैरेटिव डिग्री से ज्यादा आती है, क्योंकि एडजेक्टिव में सुपरलेटिव डिग्री में हमेशा द आता है, the best, तो ये भी ध्यान रखिएगा। और कंपैरेटिव डिग्री के कुछ खास केस बता रहा हूं जिसमें से एरर पक्का देखने को मिलती है। एक खास केस ये है जिसमें मैं एक सेंटेंस लिख के बता रहा हूँ, she is fairer than polite.
कि वो विनम्र जो है, विनम्र होने से ज्यादा गोरी है, यानी गोरी ज्यादा है विनम्र कम है। लेकिन इसमें खास देखिए कि ये एक ही व्यक्ति है शी, और उसी की दो अपनी क्वालिटी में कंपैरिजन हो रहा है। जब एक ही की दो क्वालिटी में कंपैरिजन होता है तो कभी भी ये ई आर नहीं लगता है, तब आप लगाएंगे उसमें मोर और उसमें पॉजिटिव डिग्री फेयर, तो ये हो जाएगा she is more fair than polite. तो पूरा सेंटेंस बन गया she is more fair than polite. तो इसमें आप ई आर न लगाएं कंपैरेटिव डिग्री में जब एक ही व्यक्ति की दो चीजों का आपस में जो है कंपैरिजन हो रहा हो। और दूसरा जो सबसे ज्यादा आता है ये वाले में आप जानते हुए भी गलती करते हैं, जैसे आप आपके पास आ गया Kalidas is greater than any dramatist, ठीक है, तो ये ऐसे केस में हमें सही लगता है, लेकिन कालिदास को देखें एक ड्रामेटिस्ट है और ये उसी के तरीके की अन्य ड्रामेटिस्ट से कंपेयर हो रहा है, तो यहाँ पर एक अदर लगना बहुत जरूरी है, तो अदर लगेगा और ये इस तरीके से होगा Kalidas is greater than any other dramatist, ठीक है। उसके अलावा एक तीसरा बहुत गोल्डन रूल दे रहा हूं आपको, सेवन लैटिन एडजेक्टिव हैं, इनके साथ कभी भी then नहीं आता, हम then ही लगाते हैं बचपन से, लेकिन इनके साथ टू लगता है। जैसे आपको बता दें, एक होता है सीनियर, एक होता है जूनियर, एक होता है इंफीरियर, एक होता है एक्सटीरियर, और एक होता है प्रायर, और एक एंटीरियर, और एक होता है आपका पोस्टीरियर। एक दो तीन चार पांच छह, एक पोस्टीरियर। इनमें हमेशा टू आएगा और then कहीं मिलेगा तो गलत हो जाएगा। जैसे आपको मिलेगा ये जूनियर then मी, बिल्कुल गलत होगा, ये जूनियर टू मी, ये ध्यान रखिएगा, ठीक है। फिर इसके अलावा एक गलती जो होती है वो बहुत आती है, तो इसके लिए आपको डिटेल में जाना पड़ेगा। और few a few the few और little a little the little आप मेरी यूट्यूब में देख लीजिएगा, नागेंद्राज METAMORPHOSIS में बहुत बारीकी से समझाया हुआ है। और वैसे ही आप और भी एडजेक्टिव उसमें देख सकते हैं। उसके अलावा एक एडजेक्टिव और आता है बहुत ज्यादा, उसकी बात करते हैं, वो आता है एल्डर और ओल्डर। ध्यान रखिएगा, एल्डर आप ब्लड रिलेशंस में यूज करेंगे, ठीक है। जब आपके भाई की बात होगी तो वो एल्डर हो सकता है आपका बड़ा भाई, लेकिन अगर कोई और आपसे बड़ा है, आपका कुलीग या फ्रेंड, तो आप कहेंगे he is older than me. तो एल्डर सिर्फ ब्लड रिलेशन के केस में एडजेक्टिव यूज होगा, इसको याद रखिएगा। फिर कुछ चीजें और हैं जैसे एडजेक्टिव में जिनमें से बहुत ज्यादा वो आया हुआ है, जैसे एक केस में अगर लाऊंगा तो एक बहुत आता है बहुत बार की my teacher gave me a verbal test, तो ये हमेशा गलत होगा क्योंकि जो टेस्ट होता है वर्बल का मतलब होता है पर्टेनिंग टू वर्ड्स, जो वर्ड से सब संबंधित हो, शब्दों से। तो टेस्ट आपके टीचर ने कभी नहीं कहा होगा कि मैं वर्बल टेस्ट लूंगा। टेस्ट हमेशा बाय डिफॉल्ट वर्बल होता है, उसमें शब्द ही होते हैं हमेशा। तो अगर वर्बल से या एडजेक्टिव से स्पेसिफाई करने की कोशिश की गई है तो ये वर्बल ना होके स्पेसिफाई होगा ओरल टेस्ट से। तो जरूर टीचर ओरल कहना चाह रहा होगा, आपके टीचर्स ने भी आपसे कहा होगा कि ओरल टेस्ट होगा। तो ओरल का मतलब होता है अटर्ड थ्रू माउथ। तो वर्बल कभी टेस्ट नहीं होता, बल्कि अगर आपको स्पेसिफाई करना हो तो वो ओरल होगा, ठीक है। उसके अलावा एक जो है, अगर आपका कोई भी और little a little the little के लिए आप मेरे वीडियो पे जाएं, उसमें पूरा आपको मिल जाएगा, ठीक है। तो ये कुछ एडजेक्टिव हैं जिनको आप जरूर देख लीजिएगा। अब मैं सीधे आ रहा हूँ वर्ब में, और वर्ब में मैं एक खास टॉपिक ले रहा हूँ, सब्जेक्ट वर्ब एग्रीमेंट, कि अगर कौन सा सब्जेक्ट हो कौन सी वर्ब उससे फॉलो करे, इसमें से पक्का क्वेश्चन आते हैं। तो गौर से सुनिएगा, मैंने एक रूल बनाया है नीमा, जिसमें चार ई लगाना आप, और इन चारों का मतलब है नी, एन का मतलब है नाइदर, और पहले ई का मतलब है फिर आइदर, और एक है एवरी, एक है ईच, और एक है एवरीवन, और एक है मैनी अ। तो याद रखिएगा इसमें से जो क्वेश्चन आता है वो मैनी अ में से आता है ज्यादातर। ये सब लोग आपस में जब भी आएंगे सिंगुलर वर्ब लेंगे, तो सिंगुलर वर्ब जब ये लेंगे तो इसमें मैनी ए वाला क्वेश्चन सबसे ज्यादा आता है। अगर हम कहें many a person, many a person was drowned in the sea, तो यहाँ हमें मैनी अ देख के ऐसा लगता है ये वॉज जो है गलत है, लेकिन ये वॉज सही है क्योंकि मैनी अ सिंगुलर लेता है। तो इन सारे केस में आप जब भी वर्ब को एग्री कराएंगे तो सिंगुलर से ही एग्री कराएंगे, ये याद रखिएगा। तो सिंगुलर के अलावा कुछ नहीं आएगा जो एग्री होगा इसको, ठीक है। उसके बाद हम आते हैं नेक्स्ट में, और नेक्स्ट में जब एक सब्जेक्ट वर्ब एग्रीमेंट जो और इम्पोर्टेंट आता है उसके लिए मैं आपको ले चलूंगा एक केस में आइदर, और उसके बाद आइदर के बाद और आता है और नाइदर नॉर। इस केस में भी एक ऐसा जो है क्वेश्चन पक्का आएगा, आपको मिलेगा। तो इसमें क्या होता है कि जो वर्ब जो आपकी एग्री करती है वो सेकंड सब्जेक्ट के हिसाब से एग्री करती है, सेकंड सब्जेक्ट। तो इसका बहुत ध्यान रखिएगा, सेकंड सब्जेक्ट के हिसाब से वर्ब एग्री करेगी। तो अगर मैं कोई भी एग्जांपल लूं, जैसे either my brother, either my brother और I am, और I am to do this work, तो ये आई के साथ जो एम आया है वो सेकंड सब्जेक्ट I के वजह से आया है, तो ये वर्ब हमेशा एम ही सही होगी। अगर कोई ब्रदर के हिसाब से लगाता है तो गलत हो जाएगी। तो सेकंड फर्स्ट सब्जेक्ट था my brother और सेकंड I था, तो आई के हिसाब से लगाएंगे आइदर और नाइदर नॉर के केस में। और अगर दूसरा जो सबसे ज्यादा बार पूछा जाता है वो है not only but also, not only but also. तो not only but also के केस में जो सब्जेक्ट फॉलो करेगा जिस वर्ब को वो भी सेकंड सब्जेक्ट के हिसाब से होगा। तो वर्ब इसको फॉलो करेगी, जैसे हम कहेंगे not only India but many other countries, many other countries. तो अब सेकंड सब्जेक्ट आ गया मैनी अदर कंट्रीज, तो इसके हिसाब से हम आर लगाएंगे, आर पुअर, हम इंडिया के हिसाब से नहीं लगाएंगे। तो not only but also का ये केस याद रखिएगा, ठीक है। उसके अलावा ये सब चीजें थी आपकी सब्जेक्ट वर्ब एग्रीमेंट में जो आपको याद रखनी है। उसके अलावा वर्ब के जो है टेंस एग्रीमेंट में एक कुछ इंपॉर्टेंट चीजें हैं जो बहुत जरूरी हैं आपको जाननी, उसके बारे में आपको ले चल रहा हूँ। जैसे अगर आपके पास जो है कहीं पर एज if आ गया, एज if, तो एज if जो है और एज दो है जो है ये एक से केस है। एज दो और एज if का एक ही मतलब होता है, ऐसे जैसे कि। तो इस केस में जनरली सेंटेंस ये आता है, he talks he talks as if he is mad. तो हम भी ऐसे ही बोलते हैं, ये गलत है। इसमें हम देखेंगे यहाँ पर अगर वर्ब प्रेजेंट टेंस की है तो आगे जो है प्रेजेंट कभी यूज नहीं होगा, आपको इसको पास्ट से फॉलो करना पड़ेगा। तो ये जो करेक्ट होगा, he talks as if he was mad, ये कॉम्बिनेशन याद रखिएगा। और अगर ये पास्ट में आ जाए, फिर से वर्ब देख के वहां पर देखिएगा, he talked as if, तो he was mad अगर वहां आया है तो आपको ये देखना होगा कि he talked past में है, तो पास्ट हमेशा फॉलो करेगा परफेक्ट को, पास्ट परफेक्ट। तो ये हो जाएगा he talked as if he had been mad, been यहाँ वर्ब बन जाएगी बी होने की फॉर्म। तो इस तरीके से एज if और एज दो में सीधे यही केस बनेंगे, ठीक है। और एक मुझे याद आ रहा है कि अगर ये केस आता है, if I had been in your place place I would have solved this sum, solve this sum. इस केस में आप याद रखिएगा, इसमें एक तो जब भी वुड have आएगा और इफ का एक कंडीशनल होगा, इसमें एक तो हैड जरूर आना चाहिए, वर्ब की थर्ड फॉर्म हैड के साथ जरूर आनी चाहिए, ठीक है। और इधर ये फिर वुड और हैव से फॉलो करेगा और इसमें वर्ब की थर्ड फॉर्म होनी चाहिए। तो आप यहाँ तीन जगह देखेंगे, एक हैड देखेंगे, वर्ब की थर्ड फॉर्म देखेंगे और दूसरा वुड have देखेंगे और थर्ड फॉर्म देखेंगे। तो इसमें से कहीं ना कहीं एक गलती होगी, तो ये सही है, if I had been in your place I would have solve this sum, तो ये ध्यान रखिएगा। एक और सब्जेक्ट वर्ब एग्रीमेंट में ये होता है जो हम अपनी गलती से गलत करते हैं, हम ज्यादातर ये कहते हैं if you will go to market comma I shall also come. ये गलत तरीका है सेंटेंस का, तो दो फ्यूचर ऐसे नहीं होते यूज। तो आप पहले वाले जो if conditional है उसको आप जो है सेंटेंस में प्रेजेंट में बनाएंगे और ये हो जाएगा if you go to market, तब आप बाकी वही रखेंगे I shall also come. तो पहले वाले जो इफ के साथ जो शर्त है उसमें आप प्रेजेंट इंडेफिनिट का यूज करेंगे, ये याद रखिएगा। अब मैं फटाफट लेके चल रहा हूँ आपको प्रीपोजिशन में, और प्रीपोजिशन में पहले तो आपको ऐसे कुछ सिंपल प्रीपोजिशन बता दे रहा हूँ जो आप गलत करते हैं। जैसे आप कहेंगे तुम्हारी घड़ी में टाइम क्या है, तो what is the time by your watch होता है। वैसे ही अगर आप कहते हैं you are talking to your friend over the phone होता है, फोन में बात करना, ठीक है। वैसे ही अगर आप कहते हैं कि open your book at page twenty होता है, यह ध्यान रखिएगा, ठीक है। और वैसे ही अगर आपको कभी भी प्रिफर नाम का वर्ड आए तो ब्लाइंड तरीके से आप टू लगा दीजिएगा, प्रिफर के साथ हमेशा टू होता है, ठीक है। और मैंने बहुत अच्छी तरीके से ऑन और अपॉन और बाकी कुछ प्रपोजिशन अपने यूट्यूब में बताए, उसे भी देख लीजिएगा। फिर आते हैं कि अगर कोई दो चीजें हैं, एक के नीचे एक है और दोनों के बीच में एक डिस्टेंस है, दोनों टच नहीं कर रही हैं, तो ऊपर वाले पॉइंट के व्यू के हिसाब से ओवर हो जाता है और नीचे वाले पॉइंट ऑफ व्यू के हिसाब से वो अंडर हो जाता है। अगर मैं ये नंबर वन कहूँ और ये नंबर टू, तो मैं कह सकता हूँ number one is under number two, और अगर नंबर टू से बोलूंगा number two is over number one. तो इसमें डिस्टेंस में बीच में कोई कंसिडरेबल डिस्टेंस होती है और वो आपस में मैच नहीं होती। The students are sitting under the roof कहते हैं, ठीक है। वैसे ही अगर आप जो है किसी भी जगह पे, छोटी जगह पे हो तो आप कहेंगे I live at Haldwani, suppose आप ये कहते हैं, और बड़े शहरों के लिए I live in Delhi.
लेकिन अगर आप हल्द्वानी के लिए जो है दो चीजें यूज कर रहे हैं तो वहां दोनों हो जाता है। I live at Judge Farm in Haldwani, तो यहाँ हल्द्वानी के लिए इन यूज होगा क्योंकि हल्द्वानी जज फार्म के कंपैरिजन में बड़ा हो गया, ठीक है। तो ये भी एक ध्यान रखिएगा। उसके बाद मैंने और भी चीजें बताई हैं। अगर आप किसी चीज के पैरेलल चलते हैं नदी या रोड के तो अलोंग होता है, दोनों किनारों को इन्वॉल्व करते हैं, यहाँ से वहां जाते हैं या वहां से वहां जाते हैं तो अक्रॉस होता है। I swam across the river and I just went across the road. तो आर पार करने में जिसमें दोनों किनारे इन्वॉल्व हो तो अक्रॉस, और पैरेलल चलने में अलोंग। अब मैं आपको तुरंत ले चल रहा हूँ कुछ ऐसे प्रीपोजिशंस में जिनके साथ कभी भी जो है कैसे वर्ड्स में कोई प्रीपोजिशन यूज नहीं होता, लेकिन हम जम के यूज करते हैं। जैसे एक वर्ड है रिजेम्बल। अगर हम कहें कि Radha resembles to her mother, तो टू गलत होगा, रिजेम्बल के साथ कभी कोई प्रीपोजिशन यूज नहीं होता, ठीक है। ऐसे एक वर्ड है इन्वेस्टिगेट। अगर मैं कहीं पर इन्वेस्टिगेशन कर रहा हूं तो इन्वेस्टिगेट लोग करते हैं इनटू, बिल्कुल गलत है, सिंपल इन्वेस्टिगेट होगा। उसके अलावा एक बहुत बार आया हुआ जबरदस्त प्रीपोजिशन रॉन्ग होता है, I entered into the room, enter the room होता है सिर्फ, एंटर के साथ कभी कोई प्रीपोजिशन नहीं आता। I asked from him, तो आस्क में कभी कोई प्रीपोजिशन नहीं होता, आस्क I asked him होगा सीधे, ठीक है। उसके अलावा अगर कोई किसी पोस्ट रिजाइन करता है, he resigned from his post, तो रिजाइंड फ्रॉम बिल्कुल गलत है, ही रिजाइंड his post होता है। साइन ऑन the paper भी गलत है, साइन the paper होगा, ठीक है। रिटर्न टू होम, ये तो लोग बहुत यूज करते हैं, रिटर्न होम होगा, रिटर्न टू होम गलत होता है, ठीक है। और इसी तरीके से लास्ट में साइन वाला मैंने बता दिया है, तो कुछ ऐसे प्रीपोजिशन भी आप याद रखिए और कुछ ऐसे भी याद रखिए, जैसे एक डाई नाम का प्रीपोजिशन है मरने में। मरने में दो तरीके के आप यूज करते हैं, एक डिजीज से कोई मरता है अगर, और कोई किसी और चीज से, जैसे हंगर से मर गया, भूख से, या थर्स्ट से मर गया, प्यास से। तो इसमें कहते हैं कि ही डाइड ऑफ, ऑफ आता है, ही डाइड ऑफ मलेरिया, तो डिजीज के केस में ऑफ आएगा। और जब किसी ऐसी चीजों से मरेगा, हंगर या थर्स्ट से, ही डाइड फ्रॉम हंगर और थर्स्ट, तो दोनों में केस में ही अपनी जो है जगह बदल देगा। ठीक वैसे ही कोई ऊंचाई है, वो अगर नीचे पानी में कोई कूदता है तो ये ऊपर का मीडियम एयर है, नीचे वाटर है। जब भी मीडियम में चेंज होता है, माध्यम में चेंज होता है, तो इनटू आता है, तो he jumped into the river होगा। वैसे ये क्वेश्चन लोग गलत करके आते हैं, he translated it from English to Hindi करते हैं, तो इंग्लिश इनटू हिंदी होगा क्योंकि दोनों मीडियम चेंज हो रहे हैं।
तो ये भी ध्यान रखिएगा। एक होता है ब्लाइंड। ब्लाइंड के केस में देखिए दो तरीके से यूज होता है। अगर ब्लाइंड एक आंख से अंधा है कौन, कोई वन आई, तो ब्लाइंड इन वन आई होता है। और अगर कोई किसी गलतियों के लिए अंधा हो रहा है यानी इग्नोर कर रहा है, तो उसे कहते हैं blind of his faults, his faults. जैसे कोई अपने किसी दोस्त की गलती को इग्नोर कर रहा है तो he is blind of his fault. तो ऐसे सिंबॉलिकल यूज में ऑफ आता है, और अगर एक आंख का अंधा है कोई इन आता है। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है। और कई एक प्रीपोजिशन ऐसे हैं जो अलग अलग तरीके से लेते हैं, तो ये भी एक ध्यान रखिएगा। अब आते हैं हम कि कोई ऐसी चीज है जैसे कंजंक्शन में अगर आपका नो सूनर है कहीं पर आपको दिखता है, तो नो सूनर में एक तो did, do या डज या हैड जरूर फॉलो होगा और प्लस then जरूर लगेगा, आप बाद में थर्ड फॉर्म लगेगी। तो ये सेंटेंस बन जाएगा no sooner did I step out. जैसे सेंटेंस बना के दिखा देता हूं, no sooner did I step out then, फिर then आएगा जरूर, then जरूर ढूंढिएगा, अगर नहीं है तो ये गलत है। It started raining, तो एक ये पक्का आता है। एक आता है हार्डली स्केर्सली। हार्डली और स्केर्सली एक ही तरीके से यूज होते हैं। हार्डली और स्केर्सली का मतलब है मुश्किल से। तो ये जब भी होंगे आप तुरंत व्हेन को तलाशिएगा, अगर व्हेन नहीं है वहां तो इसका मतलब वो सेंटेंस गलत है। तो ये भी ऐसे ही बनता है, इसमें हेड लगता है आगे जरूर। तो इसमें जो सेंटेंस बनता है वो हार्डली हैड, हैड को भी इसमें तलाशिएगा, कहीं हैड में गलती होगी या व्हेन में या वर्ब की थर्ड फॉर्म में। Hardly had he seen his father, देखिए सीन थर्ड फॉर्म आ रही है, his father, ठीक है। When he stopped smoking, when he stopped smoking, तो एक ये भी जरूर देखिएगा, ठीक है। तो इसमें आते हैं और फिर हम चलते हैं कि और क्या क्या चीजें आ सकती हैं, ठीक है। तो बेसिक बात यह है कि इन चीजों को आप जरूर देखिएगा। इसके अलावा आप अगर बात करते हैं कि basically active passive direct indirect की, तो वो तो अभी बहुत जल्दी में समझाना मुश्किल है, तो आपको सिर्फ इतना सजेशन दे रहा हूँ कि डायरेक्ट इनडायरेक्ट में आप दो तरीके के सेंटेंस जरूर देख लीजिएगा। एक तो इंटेरोगेटिव के दोनों टाइप देख लीजिएगा, डब्ल्यू एच वर्ड वाले, इफ या वेदर वाले और डब्ल्यू एच वर्ड वाले, और दूसरा जो है एक्सक्लेमेटरी जरूर देख लीजिएगा। बाकी तो इजी होते हैं। दूसरा एक और सजेशन, इनडायरेक्ट से डायरेक्ट बनाना भी सीख लीजिएगा, ठीक वैसे ही पैसिव से एक्टिव बनाना भी सीख लीजिएगा। एक्टिव से पैसिव तो सभी बनाते हैं, पैसिव से एक्टिव भी, और एक्टिव पैसिव के स्पेशल केसेस भी सीख लीजिएगा, जैसे इंपरेटिव होते हैं और कुछ डबल जो ऑब्जेक्ट्स वाले होते हैं, ये जरूर देख लीजिएगा। अब आती है बात कि बहुत सारी चीजें हैं ग्रामर में, तो मैं जल्दी से आपको कुछ इंपॉर्टेंट वर्ड भी बता दे रहा हूँ कि कुछ इंपॉर्टेंट वर्ड जो हैं सिनोनिम अगर आप देख सकते हैं तो देख लीजिएगा, जिसमें से पक्का आए हुए हैं तो वो मैं बता दे रहा हूँ। उसके बाद कुछ फ्रेजेस बोल के बता दूंगा क्योंकि लिखना तो टाइम बहुत लगेगा, तो मैं फटाफट कुछ इंपॉर्टेंट सिनोनिम लिख दे रहा हूँ। जेनिथ को देख लीजिएगा, ठीक है, बहुत इंपॉर्टेंट है। योकेल को देख लीजिएगा, Y O K E L, और आ, उसके बाद आप देख लीजिएगा रैथ को, W R A T H. उसके बाद आप देख लीजिएगा जो है अनकैनी, बहुत ही इंपॉर्टेंट वर्ड है अनकैनी, ठीक है, मिस्टीरियस होता है। और उसके बाद आप देख लीजिएगा tutelage, tutelage L A G, tutelage. उसके बाद आप देख लीजिएगा, सीधे सीधे मैं सिर्फ अच्छे अच्छे आपको छांट के दे रहा हूँ जो आ सकते हैं। उसके बाद आप थ्वार्ट को देख लीजिएगा, T H W A R T. Thwart के बाद आप जब जरूर देख लीजिएगा पूरी स्प्यूरियस, स्प्यूरियस यानी जो है जो जेन्युइन नहीं होता है, ठीक है, फेक हो जाता है। और उसके बाद आप देखिएगा siesta, S I E S T A, siesta. उसके अलावा आप देखिएगा जल्दी से रेकलेस को, केयरलेस होना, ठीक है। और उसके अलावा आप देखिएगा क्वैगमायर को, जो आपके डैम फील्ड होते हैं, नमी वाले क्वैगमायर। प्रोलिफिक बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। सेलिबेसी बहुत इंपॉर्टेंट है। डिफिडेंट बहुत इंपॉर्टेंट है, डिफिडेंट, ठीक है। प्यूएराइल बहुत इंपॉर्टेंट है, प्यूएराइल, प्यूएराइल। उसके अलावा आपका जो है प्रोडिजी बहुत इंपॉर्टेंट है, प्रोडिजी। उसके अलावा आपका इंपॉर्टेंट है आ, जल्दी से और एक अच्छा ओबीस, ओबेसिटी जिससे होती है मोटापा, ठीक है। और नॉस्टैल्जिया, होम सिकनेस, नॉस्टैल्जिया को भी देख लीजिएगा। और नैग है, छोटे छोटे वर्ड आ जाते हैं, नैग, नादिर, ठीक है। नैग होता है बात बात में किसी के कमियां निकालना है, सुनाना, क्रिटिसाइज करना, ठीक है। और इसके अलावा एक भयानक के लिए शब्द यूज होता है मैकाबर, मैकाबर बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। ल्यूसिड जिसका मतलब होता है क्लियर, बहुत ज्यादा आता है। ल्यूक्रेटिव जिसका मतलब होता है अपीलिंग या बहुत अट्रैक्टिव, ठीक है। उसके अलावा लेविटेट बहुत इंपॉर्टेंट है, और लेविटेट। उसके अलावा आपके हैं जो आ सकते हैं जोकोस, जॉक्यूलर जो होता है हंसाने से संबंधित, ठीक है। इंस्टिगेट, इंस्टिगेट इंस्टिल करना या इन्फ्यूज करना, ठीक है। और फिर इंडिजिनस, होम मेड जिसे कहते हैं, इंडिजिनस मिसाइल हो गई जैसे आपकी, ठीक है। इम्पीच, महाभियोग जो लगता है, I M P E A C H, impeachment of Warren Hastings आपने सुना होगा, ठीक है। हमड्रम जो बिल्कुल डल होता है, एनर्जीलेस हमड्रम, ठीक है।
और इसके अलावा हैजार्ड है, एक बहुत अच्छा है hackneyed, H A C K N E Y E D, hackneyed बहुत आता है, ठीक है। ग्लैडिएटर आप सबको पता है, और फेलाइन भी सही है वर्ड। उसके अलावा एक इम्बीजल होता है जिसमें आप गबन करते हैं या कोई पैसे का दुरुपयोग कर देते हैं, इम्बीजल, ठीक है। और जो है कई और वर्ड भी जैसे एबडक्ट है, किडनैप करना, A B D U C T, abduct, ठीक है। कोरोबरेट है किसी चीज को अपने किसी तर्क से या प्रूफ से सपोर्ट देना, कोरोबरेट, ठीक है। और इसके अलावा डर्थ है, कमी हो जाना, D A R T H, dearth भी आ जाता है। डास्टर्ड आ जाता है, डास्टर्ड मीन्स कायर होता है, ठीक है। कंफाउंड बहुत आ जाता है, कंफाउंड कंफ्यूजन का रूप है, कंफाउंड कंफ्यूजन का, perplex, puzzled, in a dilemma, बहुत सारी चीजें आप यूज कर सकते हो उसमें, ठीक है। और इस तरीके से आप कुछ अच्छे वर्ड भी मैंने आपको दे दिए हैं। ऐसी कुछ फ्रेजेस आप अच्छे अच्छे जो है देख लीजिएगा। मैं कुछ फ्रेजेस को ऐसे ही बोलने की कोशिश करता हूँ, लिखना बहुत टाइम लग जाएगा। तो जैसे है to cry over spilt milk है, बहुत अच्छा। A bolt from the blue जिसका मतलब होता है एक डिजास्टर होना। To leave no stone unturned जिसका मतलब है to try one's level best, ठीक है। To put the cart before the horse, to do a thing in a wrong way. मेरे यूट्यूब में भी बिखरे पड़े हैं जो है फ्रेजेस, उसे भी देख लीजिएगा। To read between the lines हो गया। गो टू रूस्ट है जिसका मतलब है retire for night. Donkey's year का मतलब होता है आफ्टर ए लॉन्ग टाइम, ठीक है। और a snake in the grass होता है hidden enemy. Gift of the gab होता है बहुत बढ़िया ओरेटर, ठीक है। वैसे ही to be at sixes and sevens होता है जो इनडिसीजन की स्थिति में हो। अ व्हाइट एलिफेंट होता है जो अनप्रॉफिटेबल पोजेशन हो। टू ड्रॉ ए लाइन होता है जिसमें आप जो है बीच में दरार डाल दें किसी के। अ मैन ऑफ स्ट्रॉ होता है जो किसी काम का आदमी नहीं है, ठीक है। और इसी तरीके से ग्रास विडो होती हैं वो औरतें जिनके हस्बैंड कुछ टेम्परेरीली बाहर होते हैं। मैड एज मार्च हेयर होता है क्रेजी हो जाना, ठीक है। वैसे ही a fly in the ointment होता है किसी खास सिचुएशन में प्रॉब्लम हो जाना। तो ऐसे कई मुहावरे हैं और कुछ अच्छे मुहावरे मैंने यूट्यूब में डाले हैं, आप उन्हें देख सकते हैं। तो इस तरीके से बहुत सारी चीजें आप कर सकते हैं। हालांकि मैं इतनी ज्यादा चीजें यहाँ नहीं बता सकता, लेकिन मैंने अपनी ओर से कोशिश की कि कुछ चीजें आपको जरूर अच्छी दे दूं। तो इस तरीके से आप करिएगा और ग्रामर में जो है आप जितना भी चीजें आएंगे बहुत सोच समझ के इसको करिए। और मैं ये आशा करता हूँ कि आपको जितनी चीजें मैंने बताई हैं इनमें से ज़रूर वहाँ चीज़ें मिल जाएंगी या इनसे आपको कुछ गाइडेंस मिलेगा और कुछ कर पाएंगे। अगर आप लोग इन चीज़ों के जरिए दो या चार भी अपने क्वेश्चन ब्रेक करने में सफल होते हैं तो मेरा ये प्रयास सिग्निफिकेंट होगा और सार्थक हो जाएगा। इसलिए आप इनको गौर से देखिएगा, देख के जाइएगा। I hope कि आप इसको सीरियसली देखेंगे और देख के जाएंगे।
और अपने ग्रामर के पेपर को अच्छा करेंगे। और अगर आपको अभी भी कल तक भी कोई प्रॉब्लम कहीं आती है तो मुझे फ़ोन करके आप पूछ सकते हैं, ठीक है। तो दोस्तों मैं आप सभी को ऑल the best कहते हुए इस उम्मीद के साथ कि इस बताए हुए में से कुछ ना कुछ आप वहाँ ब्रेक कर पाएंगे। और आप जानते हैं कि अगर इसमें से एक भी या दो भी आप ब्रेक कर पाए लास्ट टाइम पे तो ये कितनी बड़ी मेरिट में आपकी उपलब्धि होगी। तो मिलते हैं फिर नई वीडियो के साथ। Thank you, have a nice day, thanks everyone.